तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, Tiger 3 का trailer स्टिल ट्रेंडिंग पे चल रहा है, वो भी ज़बरदस्त तरीके से ट्रेंड कर रहा है।
hello and welcome. Three का ट्रेलर ज़बरदस्त ट्रेंड कर रहा है।
मैं आपको बताऊंगा कि पठान और जवान के जो ट्रेलर थे, इन दोनों के ट्रेलर के व्यूज के मामले में इन दोनों के रिकॉर्ड को बुरी तरीके से खदेड़ा है, पटका है भाई साहब, है ना।
मैं आपको जवान का जो ट्रेलर दोनों के मामले में दोनों बुरी तरीके से खदेड़ा है, पटका है भाई साहब।
क्योंकि देखो जवान के टाइम पर क्या था कि शाहरुख खान को पहले से ही पठान का फीडबैक मिल रखा था।
जवान के टाइम क्या था फीडबैक मिल रहा था,
पठान ने जो ब्रांडिंग सेट करी थी वहाँ से जवान को अच्छा खासा बूस्टर मिला था, क्योंकि पठान ने स्टिल ओपनिंग कितने से करी थी, हज़ार करोड़ से ओपनिंग करी थी।
वहाँ से जवान को अच्छा मिला था। पठान ने स्टिल हजार करोड़ से चार साल के बाद जो कमबैक का जवान को काफ़ी तरीके से फ़ायदा दूसरा ये कि प्रमोशन अच्छे लेवल पर हुए थे उसके।
उसके बाद चार साल के बाद जो कमबैक, तो वो सब चीज़ों का फ़ायदा मतलब जवान को काफ़ी अच्छे तरीके से फ़ायदा हुआ। दूसरा ये कि प्रमोशन बहुत ही अच्छे लेवल पर हुए थे उसके। तीसरा ये कि फुल हाई trending topic के रूप में उभर कर आ रहा था जवान, इस वजह से अच्छे खासा बूस्टर उसे मिल रहा था, रेस्पॉन्स मिल रहा था।
तीसरा ये कि full high trending जवान अच्छे खासा
बट टाइगर के लिए सिर्फ tiger 3 का जो प्रमोशन चल रहा है वो सिर्फ वायरफ वाले कर रहे हैं, किसी भी एक्सटर्नल सोर्स का कोई इसमें हाथ नहीं है।
टाइगर के लिए सिर्फ टाइगर वाले कर रहे हैं,
सिर्फ वायरफ ही जितना प्रमोशन कर रहा है वही कर रहा है। जैसे वर्ल्ड कप डील का अगर मैं बताऊं तो वहाँ पर भी अच्छे खासे तरीके से वायरफ प्रमोशन कर रहा है।
वही कर रहा है। प्रमोशन कर रहा है और हर एक जगह मतलब बड़े जवान के टाइम पे क्या हुआ
और हर एक जगह पर मतलब बड़े-बड़े जवान के टाइम पे क्या हुआ था कि कुछ एक डायरेक्टर्स हो गए, बड़े-बड़े स्टार्स हो गए, उन्होंने खूब कंट्रीब्यूशन दिया है।
स्टार्स हो गए, उन्होंने दिया है, अल्लू अर्जुन कंट्रीब्यूशन दिया महेश बाबू अनुपम खेर
जैसे कि अल्लू अर्जुन ने कंट्रीब्यूशन दिया था, उधर महेश बाबू ने कंट्रीब्यूशन दिया था, अनुपम खेर ने कंट्रीब्यूशन दिया था, उधर एस एस राजामौली ने कंट्रीब्यूशन, मतलब सभी बड़े-बड़े जो भी चेहरे थे बहुत ही ज़्यादा कंट्रीब्यूशन था जवान के ट्रेलर को ऊपर उठाने के लिए।
राजा मौली ने चेहरे थे बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन जवान
बट टाइगर 3 के टाइम पर ऐसा कुछ नहीं देखने को मिल रहा है। टाइगर 3 का ट्रेलर अपने दम पर स्टिल ट्रेंडिंग कर रहा है और ऊपर भी निकल चुका है।
का ट्रेलर अपने दम पर कर रहा है और मैं आपको बताऊं चौबीस
भाई मैं आपको बताऊं तो 24 घंटे या ट्रेलर को कंप्लीट होने वाले हैं, बट स्टिल जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूं इस टाइम पर 16 मिनट बजते हैं और टाइगर 3 के ट्रेलर ने 40 मिलियन व्यूज हिट कर दिए हैं भाई साहब।
होने वाले रिकॉर्ड कर रहा हूँ सोलह मिनट बजते और टाइगर ट्रेलर चालीस कर दिए हैं भाई साहब।
अभी 16 मिनट और बचे हैं, मे बी 16 मिनट के अंदर अंदर ये 41 मिलियन कंप्लीट हो जाए, जो भी हो, लेकिन अभी तक 40 मिलियन व्यूज इसने कंप्लीट कर दिए हैं, जिसमें 1.4 मिलियन लाइक्स आ चुके हैं।
कंप्लीट हो जाए जो भी हो, लेकिन व्यूज़ कर दिए हैं
लाइक्स के मामले में मैं कहूँगा कम है, लाइक्स उतने अच्छे नहीं देखने को मिल रहे हैं, बट कमेंट्स, हाँ कमेंट्स बहुत ही दमदार आ रहे हैं।
मामले में मैं कहूँगा देखने को मिल रहा है। कमेंट
मैं एक आध कमेंट्स पढ़ रहा था, बहुत ही अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं।
पढ़ रहा था, कमेंट
एक लाख छियासठ हज़ार कमेंट ये ट्रेलर कवर अप कर चुका है।
हज़ार कमेंट
तो अभी आपको मैं बताऊंगा कि पठान और जवान के ट्रेलर को कैसे बीट डाउन कर दिया।
आपको मैं बताऊंगा और जवान के डाउन वो जवान
देखो जवान के ट्रेलर ने पहले 24 घंटे में 24 मिलियन व्यूज़ गेन करे और पठान के ट्रेलर ने पहले 24 घंटे में 27 मिलियन व्यूज़ गेन करे थे। बट अगर मैं आपको बताऊं तो टाइगर 3 के ट्रेलर ने I think 2 या 2.5 घंटे के अंदर ही 25 मिलियन व्यूज हिट कर दिए थे।
बट अगर मैं आपको बताऊं tiger के ट्रेलर दो या घंटे के पच्चीस मिलियन तो वहाँ पर इसने
तो वहाँ पर इसने लगभग 3 घंटे ही मान लो, पहले 3 घंटे में ही इन दोनों मूवी के ट्रेलर के रिकॉर्ड को बीट डाउन कर दिया था, अगर कंपेयरिंग वाइज बोले तो।
इन दोनों मूवी ट्रेलर के कंपेयरिंग वाइज बोले कंपेयर नहीं करना चाहिए, और सलमान अलग फ़ैन।
लेकिन बट कंपेयर नहीं करना चाहिए क्योंकि शाहरुख खान की अलग फ़ैन फॉलोइंग है और सलमान खान की अलग फ़ैन फॉलोइंग है। तो 24 घंटे का अगर मैं बताऊं तो 24 घंटे में बहुत ही अच्छा रेस्पॉन्स यहाँ से देखने को मिल रहा है। तीसरा ये कि टाइगर 3 का ट्रेलर इतना ज़्यादा रेस्पॉन्स में इसलिए भी चल रहा है क्योंकि यहाँ पर ना जो विलेन है Emraan Hashmi, इसको बहुत ज़्यादा फुटेज मिल रहा है।
जो Emraan Hashmi
हाँ, सलमान खान को तो मिल ही रहा है, देखो पॉजिटिव फेस है, सलमान खान को तो मिलना ही मिलना है, बट जो एक एक्स फैक्टर है मस्त वाला, जो सरप्राइजिंग फैक्टर Emraan Hashmi, उसने जो उसने जो चार चांद लगाया है इस ट्रेलर में भाई अमेजिंग।
पॉजिटिव जो एक सरप्राइज Emraan
क्योंकि देखो कल जो ट्रेंडिंग पे चल रहा था हैशटैग Emraan Hashmi भी ट्रेंड पे चल रहा था, इतना सलमान खान ट्रेंड पे नहीं चल रहा था, वायरएफ ट्रेंडिंग चल रहा था, tiger 3 का ट्रेलर ट्रेंडिंग चल रहा था एंड Emraan Hashmi नंबर 1 पे ट्रेंडिंग चल रहा था जब tiger 3 नंबर 1 स्टिल ट्रेंडिंग है, अभी भी इस ट्रेंडिंग पे चल रहा है।
ट्रेंडिंग पे चल रहा था ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग चल रहा था जब
तो, तो वही चीज़ कि विलेन पे बहुत ज़्यादा फोकस करा है और यस करना भी चाहिए।
ट्रेंडिंग चल रहा है। बहुत
अगर आपको कंटेंट को ब्लॉकबस्टर का हिट देना है ना, ब्लॉकबस्टर का बॉम्ब के साथ फोड़ना है, तो आपको भैया विलेन पे ध्यान देना पड़ेगा।
देना पड़ेगा।
न्यू एरा न्यू मॉडर्न का ही डिमांड है विलेन।
डिमांड है।
देखो लियो के टाइम पर लियो का ट्रेलर ने इतना ज़्यादा व्यूज मैं कहूँगा उतना ज़्यादा नहीं आया है, बट लाइक्स हाँ ऑल लैंग्वेज को मिलाएं तो लियो के ट्रेलर ने भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कमाया है।
इतना ज़्यादा है लैंग्वेज को भी बहुत रिस्पॉन्स
बट लियो के ट्रेलर ने इतना ज़्यादा गेन क्यों करा?
गेन
क्योंकि लियो में हमें दो सॉलिड विलन देखने को मिलने वाला है। एक संजय दत्त फुल फोकस किया है, बहुत अच्छा ध्यान ध्यान दिया है मेकर्स ने।
एक संजय दत्त
उसके बाद अर्जुन सरजा, ये दोनों विलेन ऐसे फाड़ने वाले हैं ज़बरदस्त तरीके से।
दोनों वाले ज़बरदस्त।
उसके बाद हमारे थालापति विजय तो हैं ही, तो एक बार के लिए देख के लग रहा है कि भाई विलेन का हाइप बहुत ज़्यादा होने वाला है वहाँ पर।
उसके बाद विजय तो है ही। एक बार के लिए देखिए
तो ट्रेलर को, लियो के ट्रेलर को ऊपर लाने के लिए, इतना अच्छा रेस्पॉन्स देने के लिए सिर्फ थालापति विजय की फ़ैन फॉलोइंग ने ये काम नहीं किया है।
होने वाला है वहाँ। ट्रेलर को के ट्रेलर ऊपर लाने के लिए इतना अच्छा
वहाँ पर संजय दत्त, अर्जुन सरजा जो विलेन के रूप में उभरे हैं, उनका बहुत अच्छे से इस्तेमाल भी किया और उनका बहुत अच्छा हाथ है उस ट्रेलर को ऊपर लाने में।
काम नहीं किया है। वहाँ पर में उभरे हैं, उनका बहुत अच्छे से किया और अच्छा हाथ
लाइक्स के मामले में नंबर 1 चल रहा है वो ट्रेलर, बहुत ही अच्छे लाइक्स मिले हैं।
लाइक्स के मामले में है वो ट्रेलर अच्छे लाइक्स
लियो के ट्रेलर को मैं तमिल के लाइक्स बताऊं तो 3 मिलियन प्लस लाइक्स मिले हैं, कितने?
की लाइक्स प्लस बावन के ट्रेलर चालीस मिलियन हो चुके हैं और यहाँ पर फोर मिलियन को मिल रहा है।
52 मिलियन व्यूज में, जबकि tiger 3 के ट्रेलर को 40 मिलियन हो चुके हैं और यहाँ पर 1.4 मिलियन लाइक्स ही देखने को मिल रहा है। पठान का अगर मैं आपको बताऊं life time views and likes कितने मिल चुके हैं, पठान के ट्रेलर को 98 मिलियन प्लस व्यूज और लाइक्स के मामले में 2.4 मिलियन लाइक्स मिले हैं और कमेंट मिले हैं 2 लाख से ज़्यादा।
ट्रेलर को लाइक्स के मामले में कमेंट मिले हैं दो से जवान के ट्रेलर लाइफ टाइम जवान के
जवान के ट्रेलर को कितने मिले? लाइफ टाइम व्यूज हैं इसके अभी तक जवान के 68 मिलियन प्लस एंड लाइक्स हैं 1.7 मिलियन लाइक्स और कमेंट्स के मामले में 1,30,000 लाइक्स इसको मिले हैं, किसको?
लाइक्स सेवन मिलियन के मामले में हज़ार लाइक्स जवान
जवान के ट्रेलर को। बाकी हाँ, लियो का मैं अगर बताऊं तो सिंगल तमिल लैंग्वेज में इतने कम व्यूज आने के बाद, कम तो नहीं कहूँगा, अच्छे खासे व्यूज है, 52 मिलियन व्यूज में 3 मिलियन प्लस लाइक्स मिले हैं, मतलब बहुत ही अच्छा रेस्पॉन्स देखने को मिला।
का मैं अगर बताऊँ लैंग्वेज व्यूज़ आने अच्छे बावन मिलियन व्यूज़ में मिलियन प्लस लाइक्स मतलब
तो वही मैं कह रहा हूँ ना, उन्होंने विलेन पे बहुत अच्छा ध्यान दिया, वही चीज़ वाईआरएफ ने भी करी है।
बहुत अच्छा वायरस ने भी हाथ का नया पोस्टर आ रखा है, पोस्टर आया है।
Emraan Hashmi का अभी ताज़ा ताज़ा नया पोस्टर आ रखा है और सॉलिड पोस्टर आया है, तो विलेन पे अच्छा खासा ध्यान दे रहे हैं क्योंकि कल से जो विलेन की हाइप देखने को मिली, टाइगर 3 के ट्रेलर जब भी नाम आ रहा है सलमान खान का नाम आना ही आना है, यस वो फेस है, बट निगेटिव में Emraan Hashmi का जो एक्स फैक्टर जुड़ा है यहाँ पर, बहुत ही अच्छा जुड़ा है।
ध्यान दे रहे हैं हाइप भी नाम आ रहा है। यस वो जुड़ा है यहाँ
तो वही चीज़ वायरब जो आदित्य चोपड़ा प्रोडक्शन हाउस है, फुल अलर्ट मोड में जो प्रमोशन चला रहे हैं Emraan Hashmi को फेस बनाकर, बहुत अच्छा चला रहे हैं भाई।
अलर्ट मोड
ये चीज़ होनी भी चाहिए। देखो आपको अगर मूवी को अगर ऊपर उठाना है तो आपको विलेन पे भी ध्यान देना पड़ेगा।
तो आप
गदर टू सिर्फ इतना कम कलेक्शन क्यों करके लाई? गदर टू वैसे देखा जाए तो बहुत अच्छा कलेक्शन करके लाई, लेकिन वो और ज़्यादा कलेक्शन कर सकती थी।
और ज़्यादा कलेक्शन कर सकते हैं।
हुआ ये कि गदर टू में सिर्फ सनी देओल की वजह से वो मूवी चली, अगर विलेन उसमें दमदार होता तो यस वो और भी ज़्यादा कमाई कर सकती थी और फाड़ के कमाई कर सकती थी।
हुआ ये और भी ज़्यादा कमाई कर सकती थी फाड़ के कमाई कर सकती थी।
पठान के टाइम पे इतना ज़्यादा हाइप क्यों देखने को मिला? क्योंकि विलेन वहाँ पर कौन थे?
वहाँ जॉन अब्राहम
जॉन अब्राहम। बस। तो ये पॉजिटिव और निगेटिव का जो सिनेरियो है, ये जो कॉम्बिनेशन उन्होंने बैलेंस करके रखा है, वही चीज़ tiger 3 में भी देखने को मिल रही है।
बैलेंस करके रखा है।
और भाई साहब ये Emraan Hashmi versatile actor है और लोमड़ी जैसा चालाक वाला दिमाग इसमें ये इस्तेमाल करने वाला है और फाड़ने वाला है ज़बरदस्त तरीके से।
और भाई साहब Emraan Hashmi करने वाला है, फाड़ने वाला है ज़बरदस्त तरीके
तो यस, मूवी के लिए तो भाई काफ़ी इंतज़ार है और ये ट्रेंडिंग चल रहा है tiger 3 का ट्रेलर स्टिल।
काफ़ी है। चल रहा है ट्रेलर और अभी ट्रेलर
और अभी ट्रेलर को 24 घंटे कंप्लीट नहीं हुए हैं, ट्रेलर ने 40 मिलियन व्यूज हिट कर दिए हैं।
ट्रेलर ने
आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा ट्रेलर को देख के, और विलेन के रूप में Emraan Hashmi ये आपको कैसे जम रहा है, मतलब ये क्या करने वाला है, क्या आग फाड़ने वाला है, अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करके जाना नीचे कमेंट बॉक्स पर।
रहा है मतलब फाड़ने वाला।
बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।
मिलते हैं वीडियो में।